क्या जाते जाते इस बात का एहसास Samarth को हो गया कि उसने जो चीज़ें की हैं वो गलत थी? क्या उसे इस बात का एहसास हो गया कि यहाँ पर उसने जो भी बातें Abhishek के लिए बोली, जिस तरीके से उसने चीज़ें की, वो वाकई में बहुत गलत था और इसी बात की माफ़ी अब जाते हुए Samarth ने मांगी है। जी हाँ, आपने सही सुना। जाते-जाते Samarth क्यों आंखों से आंसू बहाता नजर आया है? क्यों उसने Abhishek के गले लगकर कहा I am sorry? क्यों आखिरकार उसे इस बात का एहसास हुआ कि यहाँ उसने कुछ चीज़ें वाकई में गलत कर दी जो उसे नहीं करनी चाहिए थी? तो हम आपको बता दें कि अब खबर आ रही है कि यहाँ जब Samarth का एलिमिनेशन हुआ तब उसने जाते हुए जो है सॉरी कहा है Abhishek को। उसे इस बात का एहसास हुआ कि उसने जो भी चीज़ें की वो गलत कर दी, उसे ये सब नहीं करना चाहिए था। हम आपको बता दें कि एक बात तो तय है कि Samarth ने जिस तरीके से Abhishek की कई पर्सनल चीज़ों को खुलेआम जाहिर किया, वो चीज़ें नेशनल टेलीविज़न पर बिल्कुल सही नहीं दिखी। यहाँ पर साफ-साफ कहा था Abhishek ने Samarth को कि देख लेना, तुझे भी बाहर जाकर ये छोड़ देगी, और अब वही हुआ है। यहाँ पर Samarth को इस बात का एहसास हो गया है कि बाहर Isha उसके साथ कोई रिश्ता नहीं रखने वाली, और इसीलिए अब जाते हुए Abhishek से साफ-साफ कहता नजर आया Samarth कि मुझे तेरी बात मान लेनी चाहिए थी, मुझे मालूम है कि तू गलत नहीं बोल रहा था, पर मैंने तेरी बात पर विश्वास ही नहीं किया। तो हम आपको बता दें कि जिस तरीके से चीज़ें सामने आ रही हैं उससे तो ऐसा लगता है कि मानो अब Samarth को भी अपनी गलती का एहसास हुआ है। यहाँ पर Samarth जिस तरीके से सॉरी कहता नजर आया है उससे एक बात तय है कि यहाँ पर अब जो चीज़ें हुई हैं उसको भी इस बात का एहसास है कि उसने गलती कर दी। लेकिन यहाँ पर जब Isha के पापा आए और जिस तरीके से उन्होंने बिहेव किया, वो चीज़ें जो हैं उन्हें पसंद नहीं आ रही थी और इसीलिए साफ-साफ जो है कहते हुआ Samarth सॉरी नज़र आया है। आप इस बारे में क्या कहेंगे, कमेंट में अपनी राय लिखकर ज़रूर बताएं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।